नमस्कार, राजनीतिक खबरों के सबसे दिलचस्प ठिकाने में मैं रुपेश मिश्रा आप सभी का स्वागत करता हूं। आज बात होगी पायलट कैंप के युवा विधायक रामनिवास गावड़िया की और मंत्री विश्वेंद्र सिंह की, कि कैसे मंत्री विश्वेंद्र सिंह रामनिवास गावड़िया को एक नायाब तोहफा देने की तैयारी कर रहे हैं, जिसके लिए मंत्री विश्वेंद्र सिंह ने अभी से ही बिसात बिछाना भी शुरू कर दी है। क्या है पूरा मामला, समझने के लिए देखिए हमारी सबसे खास रिपोर्ट।
सूबे के उपमुख्यमंत्री सचिन पायलट के सबसे करीबी मंत्रियों में शुमार विश्वेंद्र सिंह और परबतसर से विधायक रामनिवास गावड़िया का रिश्ता जग जाहिर है। मंत्री विश्वेंद्र सिंह और विधायक रामनिवास गावड़िया के रिश्ते सियासत से ऊपर नजर आते हैं, क्योंकि मंत्री विश्वेंद्र सिंह एक बार नहीं, दो बार नहीं, बल्कि कई बार इस बात को सार्वजनिक मंच पर भी जता चुके हैं कि रामनिवास गावड़िया उनके बेटे जैसे हैं। शायद इसी का नतीजा है कि मंत्री विश्वेंद्र सिंह अब रामनिवास गावड़िया के ओहदे को और बढ़ाना चाहते हैं। इस पूरे रिश्ते की हर कड़ी हम आपके सामने परत दर परत खोलेंगे, लेकिन आज हम आपको बताएंगे कि कैसे मंत्री विश्वेंद्र सिंह विधायक रामनिवास गावड़िया की वफादारी को चेयरमैन का तोहफा देकर नवाजना चाहते हैं। खबर में आगे बढ़े उससे पहले आपको देखना होगा मंत्री विश्वेंद्र सिंह के वो दो बयान जिसमें आईने की तरह साफ हो जाता है कि मंत्री विश्वेंद्र सिंह और रामनिवास के रिश्ते कितने प्रगाढ़ हैं। दरअसल विधायक रूपाराम के एक ट्वीट का मंत्री विश्वेंद्र सिंह जवाब देते हुए कहते हैं कि नागौर से तो अब और भी करीबी रिश्ता है, क्योंकि मेरा बेटा परबतसर से विधायक है। अब देखिए मंत्री महोदय का दूसरा बयान जिसमें उन्होंने लिखा है, बेटा इस प्रदेश को आप जैसे युवा विधायकों की जरूरत है जो आमजन एवं युवाओं की हक की बात को मजबूती के साथ उठाते हैं। अब दोनों के रिश्ते कितने प्रगाढ़ हैं इस बात को समझाना शायद ज्यादा जरूरी नहीं होगा।
इस रिश्ते के इतने प्रगाढ़ होने की असल वजह क्या है, इसका खुलासा भी हम अपनी अगली रिपोर्ट में करेंगे। लेकिन उससे पहले हम आपको बता दें कि पर्यटन मंत्री विश्वेंद्र सिंह अब विधायक रामनिवास गावड़िया में सियासी भविष्य देखने लगे हैं और गावड़िया को आरटीडीसी का चेयरमैन बनाना चाहते हैं, जिसको लेकर मंत्री विश्वेंद्र सिंह ने अभी से ही सियासी चौसर में विसात बिछानी शुरू कर दी है। आपको बता दें कि आरटीडीसी चेयरमैन की नियुक्ति सरकार की ओर से की जाती है, लिहाजा किस्तों में सियासी नियुक्तियों का दौर भी शुरू हो चुका है। ऐसे में मंत्री विश्वेंद्र सिंह ने रामनिवास गावड़िया को आरटीडीसी का चेयरमैन बनाने के लिए भरसक कवायद शुरू कर दी है। खैर, अब देखना होगा कि मंत्री महोदय की मेहनत आखिर कब तक रंग लाती है। Bureau report, the fact India.
तो दोस्तों देखिए आपने हमारी खास रिपोर्ट कि कैसे मंत्री विश्वेंद्र सिंह इन दिनों परबतसर से आने वाले विधायक रामनिवास गावड़िया को एक बड़ा तोहफा देने की तैयारी कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पे ये देखना सबसे ज़्यादा दिलचस्प होगा कि मंत्री विश्वेंद्र सिंह अपने इस मिशन में कामयाब हो पाते हैं या फिर नहीं। दोस्तों कल फिर हाजिर होंगे एक नई सियासत की खबर लेकर। तब तक के लिए नमस्कार।